WHO की recent report के नुसार, पुरी दुनिया के दिन्यान में प्रतिशत लोग जो हैं, वो जहरीली हवा में सांस ले रहे हैं, जो उनके स्वास्त के लिए बहुत ही खतरनाक हैं। इस हवा में oxygen के साथ-साथ, APM 2.5, PM 10 particle और nitrogen dioxide जैसी harmful gasों को inhale कर रहे हैं। जिनके long term और short term दोनों ही प्रकार के health impact आपकी body पर देखने को मिलेंगे। severe तरीके से ये आपके स्वास्त को प्रभावित कर सकते हों। और इसलिए दोस्तो, WHO ने दुनिया भर के जो leaders हैं उनसे request की है कि इसको दूर करने के जो correct measures हैं वो उठाए जाए और हवा में बढ़ते वे production को reduce किया जाए। सबसे जादा जो है इससे middle income देश जो है जो developing missions है वो प्रभावित है। मेरी भी एक suggestion है दोस्तो, इस pollution को दूर करने के लिए बहुत ही सस्ता काम आप कर सकते हैं, जादा से जादा पेड लगाए। तो दोस्तो जाए और हर एक occasion के उपर आप एक पेड लगाकर इस हवा को स्वस्त बनाने में हमारी मनुद कीजिए। थैंक यू वरी मुच जाहिंद।